नमस्कार दोस्तों, स्वागत है अपनी YouTube channel top trending GK में। दोस्तों इस वीडियो में देखने वाले हैं यूपीएसआई एग्जाम 25 नवंबर 2021 की सेकंड शिफ्ट में पूछे गए सभी जीके के साथ ही साथ यहाँ पर 20 के आसपास हिंदी के सवाल भी मिले हैं। तो ये सारे सवाल एक्स्ट्रा फैक्ट सहित जानने वाले हैं। आने वाले शिफ्ट के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट वीडियो है और इसके बाद आपको थर्ड शिफ्ट का वीडियो मिल जाएगा। तो जिन भी कैंडिडेट ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब करके बेल आइकन हिट कर देना। इसकी पीडीएफ फाइल ऑल शिफ्ट की एक साथ आपको टेलीग्राम चैनल पर मिल जाती है, जिसके लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, तो टेलीग्राम चैनल जरूर ज्वाइन कर लेना। तो सेकंड शिफ्ट में इन सभी कैंडिडेट का बहुत बहुत धन्यवाद जिन्होंने रियल और ऑथेंटिक सवाल है वो टेलीग्राम पर सेंड किए थे। तो चलिए यहाँ पर सवाल जाने उससे पहले मैं आपको बता दूँ, आप किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स की तैयारी करते हो, अपनी तैयारी को परखने के लिए, सही डायरेक्शन देने के लिए टाइम मैनेजमेंट हो गया, इन सभी के लिए स्मार्ट वर्क के तौर पर आपको mock test लगाना बहुत ज़्यादा जरूरी है। mock test के लिए टेस्ट बुक पर एक ऑफर चल रहा है जो कि यहाँ पर आपको वैलिडिटी बारह मंथ के बजाय चौदह मंथ की मिल रही है। साथ ही साथ यदि आप TTGK Coupon Code यूज़ करते हो तो आपको एक्स्ट्रा वन ट्वेंटी रुपये का डिस्काउंट मिल जाएगा, यानी ये आप mock test टू एट्टी रुपये में इस डील को ग्रैब कर सकते हो। तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है, अभी जाके इस टेस्ट सीरीज को TTG Coupon Code यूज़ करते हुए ज्वाइन कर लेना। ये कुछ लिमिटेड टाइम के लिए डील रहने वाली है और इसमें सारे एग्जाम्स के mock test, चाहे आप SSC, railway, banking, defence, UPSC या फिर अदर कोई भी स्टेट लेवल पुलिस हो गए आपके कांस्टेबल जिसमें एसआई वगैरह सारे वैकेंसीज की mock test आपको एक ही पास के अंतर्गत अवेलेबल हो रहे हैं, जो सेम एग्जाम पैटर्न पर आधारित रहते हैं। तो चलिए यहाँ पर कंटिन्यू कर लेते हैं। सेकंड शिफ्ट का पहला सवाल, बाल साहित्य पुरस्कार किसके द्वारा दिया जाता है? बाल साहित्य पुरस्कार की बात करें तो साहित्य अकेडमी के द्वारा ये पुरस्कार दिया जाता है। 2021 में अभी मार्च को मिला है ये बाल साहित्य पुरस्कार। जैसे हिंदी भाषा की बात करूं तो बाल स्वरूप राही की रचना संपूर्ण बाल कविताएं को हिंदी भाषा के लिए इस पुरस्कार हेतु चुना गया है 2021 में। इंग्लिश भाषा की बात करें तो यहाँ पर वेनिता कोहलो, इनकी जो कथा साहित्य है डैड एज ए डोडो, इसको यहाँ पर मिला है बाल साहित्य पुरस्कार 2021 का। तो ये साहित्य अकेडमी देती है। अगला सवाल यहाँ पर, अब तक सबसे ज़्यादा जनहित याचिका है पीआईएल है, वो किस मौलिक अधिकार के संरक्षण में लगी है? तो कमेंट करके बताना इसका एग्जैक्ट आंसर क्या हो सकता है। हो सकता है इसका आंसर आर्टिकल 21 हो, जिस पर सबसे अधिक जनहित याचिका है वो दायर की गई है। अगला सवाल यहाँ पर, एफडीआई में तेजी लाने के लिए निवेशकों के लिए ऑनलाइन पोर्टल कौन सा है? तो एफडीआई फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट के लिए, प्रत्यक्ष विदेशी निवेश के लिए, यानी प्रत्यक्ष विदेशी निवेश बढ़ाने के लिए ऑनलाइन जो पोर्टल है उसका नाम है एफआईएफपी, यानी फॉरेन इन्वेस्टमेंट फैसिलिटेशन पोर्टल हो जाएगा। अगला सवाल यहाँ पर, ऑल इंडिया किसान सभा की स्थापना 1936 में किसने की थी? तो ऑल इंडिया किसान सभा की स्थापना सहजानंद सरस्वती के द्वारा 11 अप्रैल 1936 को की गई है। सैमसंग इंटेलिजेंस असिस्टेंट का क्या नाम है? सैमसंग इंटेलिजेंस असिस्टेंट का नाम है बिक्सबी, ठीक है। अमेजन का जो असिस्टेंट है वो है एलेक्सा। अगला सवाल देखते हैं यहाँ पर, आईपीसी की धारा दो सौ तिरानवे के तहत कितने उम्र से कम के व्यक्ति को अश्लील सामग्री बेचना अपराध की श्रेणी में आता है? तो ये आईपीसी की धारा दो सौ तिरानवे तिरानवे के अंतर्गत क्या बताया गया है कि 20 वर्ष से कम उम्र के किसी भी व्यक्ति को अश्लील सामग्री बेचना, वितरित करना, प्रदर्शित करना या सर्कुलेट करना बिल्कुल गैर कानूनी है। तो 20 वर्ष से कम उम्र के बच्चे हैं वो ये सब नहीं कर सकते हैं। आईपीसी की धारा 293 के तहत ये अपराध है। और धारा 294 कहती है कि किसी भी सार्वजनिक स्थान पर अश्लील हरकत करने या फिर अश्लील गाना गाने को भी अपराध की श्रेणी में धारा दो सौ चौरानवे के अंतर्गत रखा गया है। आईटी एक्ट की कौन सी धारा इस टाइप से अश्लील सामग्री पब्लिश या ट्रांसमिट करने को अवैध बताती है? वो है आईटी अधिनियम 2000 की धारा सड़सठ के तहत ये अवैध है। अगला सवाल यहाँ पर, किस राज्य विधानमंडल की दोनों सदन हैं यानी विधानसभा और विधान परिषद हैं, ये दोनों कौन से राज्य? तो ऐसे छह राज्य हैं जिसका नाम है आंध्र प्रदेश, बिहार, कर्नाटक, महाराष्ट्र, तेलंगाना, उत्तर प्रदेश है। यहाँ पर विधान परिषद भी है। तो केंद्र शासित प्रदेश से पहले जम्मू कश्मीर में भी विधान परिषद थी, बाद में यूटी बना तो ये नहीं रही है। और आर्टिकल एक सौ उनहत्तर में है राज्यों में विधान परिषद का उत्सार्जन या फिर सर्जन है, कौन से राज्यों में विधान परिषद है उसका गठन है। आर्टिकल एक सौ उनहत्तर में इसका वर्णन देखने को मिलता है। और विधान परिषद की बात करें तो अनुच्छेद एक सौ इकहत्तर के अनुसार विधान परिषद के कुल सदस्यों की संख्या है वो राज्य विधानसभा के सदस्यों की संख्या का एक तिहाई से अधिक नहीं होगी। विधान परिषद में जितने भी सदस्य हैं विधानसभा के सदस्यों का वो एक तिहाई से ज़्यादा नहीं हो सकता है और चालीस से कम भी नहीं हो सकता है विधान परिषद में सदस्यों की संख्या। और विधान परिषद है राज्यसभा की भांति ही उनका कार्यकाल छह वर्ष का रहता है, स्थायी सदन है यानी एक तिहाई सदस्य प्रति दो वर्ष में सेवानिवृत्त होते हैं। मौलिक कर्तव्य किस आर्टिकल में है? तो मौलिक कर्तव्य आपको पूछा है भाग चार ए के आर्टिकल इक्यावन ए में मौलिक कर्तव्य है। आर्टिकल इक्यावन ए में याद रखना है। नागरिकों के मौलिक कर्तव्यों को उन्नीस सौ छिहत्तर में बयालीसवें कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट के जरिए ऐड किए गए हैं। ये रशिया के संविधान से लिए गए हैं और सरदार स्वर्ण सिंह समिति की अनुशंसा पर इनको जोड़ा गया है। तो ग्यारह मौलिक कर्तव्य कौन से हैं कौन से नहीं ये आपको पता होना चाहिए। ग्यारह मौलिक कर्तव्य शुरुआत में दस ही थे, ग्यारह मौलिक कर्तव्य कब ऐड किया गया है? तो एट्टी सिक्स कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट हुआ दो हज़ार दो में। इसके जरिए ग्यारहवां मौलिक कर्तव्य है जो कि छह से चौदह वर्ष के बच्चों हेतु प्राथमिक शिक्षा प्रदान करने का माता पिता के द्वारा ये दी जाएगी, ये आपका कर्तव्य रहता है। अगला सवाल, संघ राज्य और समवर्ती सूची कौन सी अनुसूची में आते हैं? शेड्यूल सात के अंतर्गत ये तीनों ही सूची हैं। जैसे कि बात करूं संघ सूची में वर्तमान में विषय कितने हैं? सौ हैं। शुरुआत में कितने थे? सत्तानवे थे। राज्य सूची में वर्तमान में इकसठ विषय हैं, शुरुआत में छियासठ थे। और बात करूं समवर्ती सूची में वर्तमान में बावन विषय हैं, शुरुआत में सैंतालीस थे। अगला सवाल यहाँ पर संपत्ति का अधिग्रहण कौन सी अनुसूची में शामिल है? तो संपत्ति का अधिग्रहण है ये अनुसूची नौ में शामिल है, ठीक है। और अनुसूची नौ है जो कि पहली बार संविधान संशोधन हुआ उसमें ऐड की गई है। शुरुआत में आठ थी, फिर नौवीं ऐड की गई है उन्नीस सौ इक्यावन में प्रथम संविधान संशोधन के जरिए। इसमें संपत्ति का अधिग्रहण की विधियों का उल्लेख मिलता है और इस अनुसूची में सम्मिलित विषयों को न्यायालय में चुनौती भी नहीं दी जा सकती है।
वन्य जीव संरक्षण अधिनियम पर दो सवाल पूछे गए हैं, तो ये उन्नीस सौ बहत्तर को पारित हुआ है, उस समय राष्ट्रपति वी वी गिरी थे। और यहाँ पर एक पूछा कि किस अधिनियम के तहत वन्य जीवों को मारने का अपराध माना गया है, ये वन्य जीव संरक्षण अधिनियम उन्नीस सौ बहत्तर ही है। जनहित याचिका किस देश से सबसे पहले शुरू हुई है? तो जनहित याचिका है ये यूएसए से ली गई, यहाँ से शुरुआत हुई है। पीआईएल शब्द की उत्पत्ति 1980 के दशक में संयुक्त राज्य अमेरिका में ही हुई थी। जनहित याचिका न्यायशास्त्र में उनके योगदान के कारण न्यायमूर्ति भगवती को भारत में जनहित याचिका का जनक कहा जाता है। और जनहित याचिकाओं की जननी किसे कहा जाता है भारत में? तो पुष्पा कपिला हिंगोरानी है। इन्होंने सौ से भी ज़्यादा जनहित याचिकाएं दायर की है, इसलिए इन्हें जनहित याचिकाओं की जननी कहा जाता है। अगला सवाल यहाँ पर आयोडीन की कमी से कौन सा रोग हो जाता है? तो यहाँ पर आयोडीन की कमी से गलगंड या फिर घेंगा रोग है, गोइटर रोग हो जाता है, जिससे थायराइड ग्रंथि में सूजन आ जाती है। उत्तर प्रदेश की प्रथम महिला राज्यपाल कौन है या फिर पूरे देश की ही प्रथम महिला राज्यपाल है उत्तर प्रदेश की रही थी, वो सरोजिनी नायडू है। तो स्वतंत्रता के बाद पूछ ले उत्तर प्रदेश की प्रथम राज्यपाल, वो भी सरोजिनी नायडू है। पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस से उन्नीस सौ उनचास तक इनका टेन्योर रहा, क्योंकि प्रीवियस यूपीएसआई शिफ्ट में इससे सवाल पूछा गया है कि सरोजिनी नायडू का कार्यकाल राज्यपाल के रूप में कब से कब तक रहा है। तो ये सरोजिनी नायडू है भारतीय किसी भी राज्य की राज्यपाल बनने वाली पहली महिला। बाकी बात करूं उत्तर प्रदेश की प्रथम राज्यपाल जो बने हैं संविधान लागू होने के बाद, यानी 1950 को कौन बने हैं? सर होमार सजी फिरोज शाह मोदी बने थे। और उससे पहले संयुक्त प्रांत जो नाम था उत्तर प्रदेश का, इसके प्रथम राज्यपाल 1921 को बने थे, उसका नाम है हरकोर्ट बटलर। अगला सवाल देखते हैं, द्वितीय पिछड़ा वर्ग आयोग के अध्यक्ष का क्या नाम है? द्वितीय पिछड़ा वर्ग आयोग है तो इसका गठन किया गया था उन्नीस सौ उन्यासी को। अध्यक्ष का नाम है BP Mandal, second backward class commission के अध्यक्ष रहे हैं बीपी मंडल। तो प्रथम पिछड़ा वर्ग आयोग है जिसका गठन हुआ था उन्नीस सौ तिरपन में, ठीक है। और राष्ट्रपति के द्वारा जो प्रथम पिछड़ा वर्ग आयोग का गठन हुआ था उस समय अध्यक्ष है वो कौन थे? काका केलकर थे अध्यक्ष प्रथम पिछड़ा वर्ग आयोग का। पिछड़ा वर्ग आयोग के बाद राष्ट्रीय पिछड़ा वर्ग आयोग का गठन किया गया है, ठीक है। राष्ट्रीय पिछड़ा वर्ग आयोग है, प्रथम द्वितीय पिछड़ा वर्ग ही पहले थे। राष्ट्रीय पिछड़ा वर्ग आयोग की स्थापना है दोस्तों चौदह अगस्त उन्नीस सौ तिरानवे को की गई है। इसको संवैधानिक दर्ज एक सौ दोवें कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट 2018 के जरिए राष्ट्रीय पिछड़ा वर्ग आयोग के संवैधानिक दर्जा दिया गया है। और राष्ट्रीय पिछड़ा वर्ग आयोग जैसा कि गठन है दोस्तों उन्नीस सौ तिरानवे में हुए हैं और इसी आयोग के प्रथम चेयरमैन रहे हैं आर एन प्रसाद, वर्तमान में भगवान लाल साहनी है। अगला सवाल, कौन सा निकाय संवैधानिक नहीं है? उसमें एक विकल्प दे रखा था इंटर स्टेट काउंसिल है। तो इंटर स्टेट काउंसिल है जो अंतर्राज्यीय परिषद है जिसका गठन है आर्टिकल दो सौ तिरसठ में केंद्र राज्यों के मध्य सम-, समन्वय स्थापित करने के लिए गठन का प्रावधान है। तो ये एक अपने आप में क्या हो जाएगी, संवैधानिक निकाय है। पूछा कौन सा संवैधानिक निकाय, तो ये क्योंकि आर्टिकल में वर्णित है। बाकी अदर कौन से संवैधानिक निकाय है, चुनाव आयोग, संघ लोक सेवा आयोग, राज्य लोक सेवा आयोग, ये सभी आप आर्टिकल देख सकते हो। चुनाव आयोग का तीन सौ चौबीस है, वित्त आयोग दो सौ अस्सी है, एस सी आयोग तीन सौ अड़तीस है, एस टी आयोग है वो तीन सौ अड़तीस ए है, सी ए जी आर्टिकल एक सौ अड़तीस।
है, महान्यायवादी क्षेत्र और महाधिवक्ता आर्टिकल 165 में। उद्देश्य प्रस्ताव कब पारित हुआ है? यदि आपको पारित का पूछा तो आपको 22 जनवरी उन्नीस सौ सैंतालीस करना था। उद्देश्य प्रस्ताव है वो कब प्रेजेंट किया गया था? तो ये दोस्तों 11 दिसंबर, 11 नहीं 13 दिसंबर, ठीक है, 13 दिसंबर 1946 को पंडित जवाहरलाल नेहरू ने संविधान का उद्देश्य प्रस्ताव है वो सभा में प्रस्तुत किया था। प्रस्तुत किया था 13 दिसंबर 1946 को और उसको बाद में पारित किया है वो 22 जनवरी उन्नीस सौ सैंतालीस को किया है। और जो 11 दिसंबर 1946 को किया था, संविधान सभा की बैठक में डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को स्थायी अध्यक्ष है वो चुना गया है, जो अंत तक इस पद पर बने रहे थे। उसके बाद तेरह दिसंबर उन्नीस सौ छियालीस को जवाहरलाल नेहरू जी लेकर आ गए थे उद्देश्य प्रस्ताव जो पारित हुआ था बाईस जनवरी उन्नीस सौ सैंतालीस को। अगला सवाल यहाँ पर मौलाना आज़ाद एजुकेशन फाउंडेशन कब बना है? मौलाना आज़ाद जो एजुकेशन फाउंडेशन है इसकी स्थापना उन्नीस सौ नवासी में हुई है। ये अल्पसंख्यक मामलों के मंत्रालय के द्वारा वित्त पोषित है। नेक्स्ट सवाल देखते हैं यहाँ पर, किस मामले में सर्वोच्च न्यायालय ने कहा कि मौलिक अधिकारों में संशोधन नहीं किया जा सकता है? तो ये मामला है गोलकनाथ बनाम राज्य सरकार उन्नीस सौ, सॉरी पंजाब सरकार उन्नीस सौ सड़सठ वाला, जिसमें सर्वोच्च न्यायालय ने कहा कि संसद आर्टिकल तीन सौ अड़सठ के अधीन मौलिक अधिकारों को समाप्त या फिर सीमित करने की शक्ति नहीं रखती है। आर्टिकल तीन सौ अड़तीस अड़सठ क्या बना बताता है, जो कि संविधान संशोधन की प्रक्रिया इसी का आर्टिकल में, लेकिन मौलिक अधिकार का आप समाप्त नहीं कर सकते हो, इसमें संशोधन नहीं कर सकते हो। ये जो केस आया था गोलकनाथ बनाम पंजाब राज्य का केस। गांधी इरविन समझौता कब हुआ है आपको पूछा, गांधी इरविन पैक्ट है तो 5 मार्च 1931 को लंदन के द्वितीय गोलमेज सम्मेलन के पूर्व महात्मा गांधी और तत्कालीन वायसराय लॉर्ड इरविन के बीच में राजनीतिक समझौता हुआ था ग्यारह सूत्रीय, तो जिसे गांधी इरविन समझौता कहा जाता है, 5 मार्च 1931 को। उपराष्ट्रपति के लिए न्यूनतम आयु है जो राष्ट्रपति और राज्यपाल की होती है वो 35 वर्ष होती है, उपराष्ट्रपति की, राज्यपाल की और राष्ट्रपति की। ग्राम पंचायत चुनाव के लिए उम्मीदवार की न्यूनतम आयु 21 वर्ष निर्धारित है। लोकसभा सदस्य के लिए जो एमपी की ये 25 वर्ष है, एमएलए की 25 वर्ष है, राज्यसभा सदस्य के लिए न्यूनतम आयु 30 वर्ष है, राज्यपाल और राष्ट्रपति के लिए मिनिमम एज है वो 35 वर्ष है। अगला सवाल देखते हैं यहाँ पर, ऑपरेशन गोल्डन बर्ड किस देश के साथ भारत ने किया है? ऑपरेशन गोल्डन बर्ड है ये दोस्तों आतंकवादियों का सफाया करने के लिए भारत और म्यांमार का एक संयुक्त सैन्य अभियान है जो कि उन्नीस सौ पंचानवे में हुआ था। तो ये कहाँ पर, मिजोरम की सीमा पर भारत म्यांमार का संयुक्त सैन्य अभ्यास है जिसका उद्देश्य आतंकवादियों का सफाया करना था। उन्नीस सौ पंचानवे में हुआ था। नाम इसका ऑपरेशन का है ऑपरेशन गोल्डन बर्ड। प्राकृत का पाणिनि किसे कहा जाता है? हिंदी में सवाल था, प्राकृत का पाणिनि हेमचंद्र को बोला जाता है। आपको पूछ ले अपभ्रंश का पाणिनि किसे कहते हैं? तो पिछेल को। हिंदी का पाणिनि किशोरीदास वाजपेयी। हिंदी व्याकरण का पाणिनि कामता प्रसाद गुरु को। अगला सवाल है कौन सा धर्म सुधार आंदोलन था? तो धार्मिक आंदोलन से सवाल पूछा, ये विकल्प दे रखे थे, और कौन सा चौथा विकल्प था जिन्होंने दिया है सेकंड सेट में कमेंट करना।
महात्मा गांधी जी ने किस गोलमेज सम्मेलन में भाग लिया है? तो एकमात्र गोलमेज सम्मेलन जिसमें कांग्रेस ने भाग लिया था वो सेकंड था। द्वितीय गोलमेज सम्मेलन है जो कि सितंबर से दिसंबर 1931 तक लंदन में आयोजित हुआ है। इसमें गांधी जी कांग्रेस का नेतृत्व कर रहे थे और इसके बाद गांधी जी ने यानी सेकेंड राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस के बाद गांधी जी ने सविनय अवज्ञा आंदोलन की भी शुरुआत की है। प्रथम गोलमेज सम्मेलन हुआ था 1930 में, द्वितीय इकतीस में, फिर तीसरा बत्तीस में हुआ है। और तीसरा जो गोलमेज सम्मेलन है तीनों ही कहाँ पर हुए हैं? लंदन में हुए हैं। और सेकेंड में कांग्रेस ने भाग लिया है, बाकी में भाग नहीं लिया है। अगला सवाल लिखते हैं यहाँ पर, 2011 की जनगणना के अनुसार सबसे कम जनसंख्या घनत्व किस राज्य का है? तो सबसे कम जनसंख्या घनत्व की बात करें तो अरुणाचल प्रदेश का है, 17 व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर है। सबसे अधिक है वो जनसंख्या घनत्व बिहार का है, जिसका जो जनसंख्या घनत्व है वो 1106 व्यक्ति प्रति स्क्वायर किलोमीटर है। उसके बाद पश्चिम बंगाल का, फिर केरला का है। ओवरऑल में सबसे ज़्यादा वैसे दिल्ली का आता है यूटी के केस में दो हज़ार ग्यारह में इनका जो जनसंख्या घनत्व ग्यारह हज़ार तीन सौ बीस व्यक्ति प्रति स्क्वायर किलोमीटर। नेक्स्ट वाले यहाँ पर नई समीक्षा का जनक किसे माना जाता है? नई समीक्षा का जनक टी एस इलियट को माना जाता है। राज्य आपदा प्रबंधन प्राधिकरण का अध्यक्ष कौन होता है? राज्य आपदा प्रबंधन प्राधिकरण का अध्यक्ष है वो मुख्यमंत्री। यदि आपको राष्ट्रीय आपदा प्राधिकरण का अध्यक्ष पूछ रहे हैं तो राष्ट्रीय आपदा प्रबंधन प्राधिकरण का अध्यक्ष प्रधानमंत्री, राज्य के केस में मुख्यमंत्री होते हैं। और राज्य आपदा प्रबंधन प्राधिकरण का प्रावधान है वो मनमोहन सिंह जी की अध्यक्षता में गठित राष्ट्रीय आपदा प्रबंधन प्राधिकरण के अंतर्गत ही किया गया है। मुख्यमंत्री इनके प्रमुख होते हैं। राष्ट्रीय आपदा प्रबंधन प्राधिकरण का गठन है वो 2005 में किया गया है। केंद्रीय सतर्कता आयुक्त को कौन हटा सकते हैं? तो राष्ट्रपति के द्वारा नियुक्ति और राष्ट्रपति हटा सकते हैं, लेकिन डायरेक्टली नहीं हटा सकते हैं। इसके लिए जो उन्होंने कदाचार किया है या फिर दुर्व्यवहार किया है तो केंद्रीय सतर्कता आयोग को राष्ट्रपति के द्वारा दुर्व्यवहार के आधार पर पद से हटाया निलंबित किया जा सकता है, लेकिन केवल तभी कर सकते हैं जब सुप्रीम कोर्ट में जो भी इन्होंने दुर्व्यवहार किया है उसकी जांच में वो सही पाया जाता है तो उनके खिलाफ कार्रवाई की सिफारिश होती है और नियुक्ति भी प्रेसिडेंट करते हैं। और बात कर रहे हैं केंद्रीय सतर्कता आयुक्त की, तो इससे पहले आया था किस समिति की सिफारिश पर गठन हुआ है, तो इस आयोग के गठन की सिफारिश संथानम समिति के द्वारा की गई है और ये उन्नीस सौ चौंसठ में हुआ है ग्यारह फरवरी को। और फिर केंद्रीय सतर्कता आयोग अधिनियम पास हुआ है दो हज़ार तीन को और इसके वर्तमान में सीवीसी कौन है, केंद्रीय सतर्कता आयुक्त हैं वो है सुरेश एन पटेल। रामसर का संबंध किससे है? तो रामसर वैसे ईरान की एक सिटी है। आर्द्र भूमि सम्मेलन से इसका नाम आप जानते हो, उन्नीस सौ इकहत्तर में हुआ ये रामसर सम्मेलन जो कि नम भूमि के संरक्षण से संबंधित है। वर्तमान में भारत में ग्यारह रामसर वेटलैंड साइट हैं जो दो हज़ार इक्कीस में चार साइट शामिल हुई, ये आपको स्पेशल पता होना चाहिए। भिंडावास वन्यजीव अभ्यारण्य झज्जर हरियाणा में, सुल्तानपुर राष्ट्रीय उद्यान गुरुग्राम हरियाणा, थोल झील वन्यजीव अभ्यारण्य अहमदाबाद के पास गुजरात में और वाधवाना आर्द्र भूमि वडोदरा गुजरात में, ये चार साइट हैं दो हज़ार इक्कीस में शामिल की गई हैं। दो हज़ार बीस में शामिल की गई साइट में दिसंबर दो हज़ार बीस में शोकर लेक लद्दाख में, सुर सरोवर जैसे कीथम लेक बोलते हैं वो आगरा उत्तर प्रदेश में स्थित है। लोनार लेक है बुल्ढाना महाराष्ट्र में, कंवरताल या फिर काबरताल लेक है बेगूसराय बिहार में जो एशिया की सबसे बड़ी ऑक्सबो लेक है, गोखुर झील है, ये कुछ साइट हैं जो 2020 में रामसर वेटलैंड साइट में ऐड की गई है। आसन बैराज भी किया गया है, उत्तराखंड की ये साइट है। वैसे वेटलैंड डे कब मनाए जाते हैं? दो फरवरी को मनाते हैं, विश्व आर्द्रभूमि दिवस। कुंभ मेला कहाँ आयोजित होता है? चार जगह पर होता है। एक तो उज्जैन में कुंभ मेला होता है शिप्रा नदी के तट पर, फिर प्रयागराज में होता है, इलाहाबाद में जो गंगा यमुना सरस्वती के संगम पर, त्रिवेणी संगम पर, और हरिद्वार में कुंभ मेला होता है गंगा नदी के तट पर, और नासिक में होता है गोदावरी नदी के किनारे। तो ये चार स्थान पर है, बारह वर्ष के अंतराल में प्रत्येक स्थान पर कुंभ मेला होता है। और महाकुंभ मेला 2021 में कहाँ पर हुआ था? हरिद्वार में हुआ है। 2028 में कुंभ मेला होगा जो उज्जैन में शिप्रा नदी के तट पर, इससे पहले 2016 में हुआ था उज्जैन में। कुंभ मेला हरिद्वार में 2021 में हुआ है गंगा नदी पर। प्रयाग कुंभ मेला है 2025 में होगा जो पूर्ण कुंभ मेला होने वाला है प्रयागराज में। अर्ध कुंभ मेला 2019 में प्रयागराज में हुआ है। नासिक और जो त्र्यंबक कुंभ मेला है 2027 में होगा गोदावरी नदी पर। प्रत्येक स्थान पर प्रति बारहवें वर्षीय कुंभ मेला होता है और दो कुंभ पर्वों के बीच में छह वर्ष के अंतराल में अर्ध कुंभ भी होता है प्रयागराज में। भारत ने बाल अधिकारों पर यूएन के कन्वेंशन की पुष्टि कब की थी? तो उन्नीस सौ बानवे में की है। बाल अधिकारों पर कन्वेंशन है, सीआरसी है, इसको दोस्तों 20 नवंबर उन्नीस सौ नवासी को यूनाइटेड नेशंस की जो महासभा है उनके द्वारा अनुमोदित किया गया है। बाद में कन्वेंशन को औपचारिक रूप से 26 जनवरी 1990 को अनुसमर्थन के लिए खोला गया था। भारत ने यहाँ पर समर्थन किया है, वो 11 दिसंबर उन्नीस सौ बानवे को किया है। अगला सवाल, अंतर्राज्यीय परिषद की अध्यक्षता कौन करते हैं? प्रधानमंत्री के द्वारा ये जो बैठक होती है इसकी अध्यक्षता की जाती है। और पहली बार जून 1990 में अंतर्राज्यीय परिषद की स्थापना की गई थी, आर्टिकल दो में वर्णित है। नेक्स्ट सवाल, लोक अदालत किनकी अदालत है? इस टाइप से क्या विकल्प थे आप कमेंट करके बताना। लोक अदालत की स्थापना का विचार है वो पूर्व मुख्य न्यायाधीश पी एन भगवती ने दिया था और सबसे पहली लोक अदालत का आयोजन उन्नीस सौ बयासी में गुजरात में हुआ है। एक दोस्तों साइबर दोस्त ने पूछा है, तो साइबर दोस्त जो पोर्टल है किस मंत्रालय का? गृह मंत्रालय के हैं। तो ये साइबर सेफ्टी और साइबर सिक्योरिटी की जागरूकता बढ़ाने के लिए हैंडल है जिसको मेंटेन कर रहा है होम मिनिस्टर अफेयर्स यानी गृह मंत्रालय के द्वारा। तो इस टाइप से ये आपके जीके के सवाल आज सेकंड सेट के और कुछ सवाल हिंदी के मिले हैं। हिंदी के आंसर नहीं, डायरेक्ट में आप सवाल देख सकते हो। गणों की संख्या, अमीर खुसरो की जीवनी के क्या नाम है, खर का समानार्थी शब्द आपको ये विकल्प दे रखे थे। उसके बाद आपको श्लेष का अलंकार शब्द पूछा है, ये आपके ऑप्शन थे। फिर यहाँ पर रक्तिका में प्रत्यय कौन सा, ये विकल्प थे। हिंदी भाषा का संबंध मीनाक्षी में कौन सा समास है, अनल किसका पर्यायवाची है, हनुमान के पर्यायवाची आपको स्थूल का विलोम पूछा है, आशीर्वाद की शुद्ध वर्तनी पूछी है, चांद का मुंह टेढ़ा किसकी रचना है, ठीक है, श्लेष अलंकार कैसा अलंकार इस टाइप से था, एक सिद्ध सम्मत काल किसने कहा है इस टाइप से, भारत मुनि का अनुसरण रसों की संख्या कित, कितनी बताई है भारत मुनि के अनुसार, ये इस टाइप से पूछे गए हैं। तो ये कुछ हिंदी के सवाल भी आप देख सकते हो। तो ये सेकंड शिफ्ट के लगभग सारे सवाल कंप्लीट हो चुके हैं। वीडियो पूरा देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। मिलेंगे थर्ड शिफ्ट के वीडियो के साथ, आपको कल मॉर्निंग में थर्ड शिफ्ट का वीडियो मिल जाएगा। तो अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर हिट कर देना। टेस्ट सीरीज के लिए आप टेस्ट बुक पर TTGK Coupon Code यूज करते हुए एक्स्ट्रा डिस्काउंट ले सकते हैं। धन्यवाद।